नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे LLaMa की। LLaMa facebook के द्वारा बनाया गया एक chatbot है। अपने चैनल पर एक वीडियो में हमने chatgpt को भी कवर किया है, जो कि ओपन AI नाम के एक स्टार्टअप, जो कि सैन फ्रांसिस्को का स्टार्टअप है, उसने शुरू किया। और उस वीडियो में हमने ये भी देखा था कि चाइना ने क्यों chatgpt को ब्लॉक कर दिया अपने देश में, और चाइना भी अपना वर्जन जो है chatbot का उसके ऊपर काम कर रहा है जिसका नाम है इरनी। इसको हमने एक अलग वीडियो में कवर किया है, उसको आप जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे facebook के द्वारा बनाए गए अपने chatbot के बारे में जिसका नाम है LLaMa. इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सारों को हम कवर करेंगे। Polity, history, economy, GK tricks और Geography की तमाम वीडियोस के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को एक बार जरूर चेक करिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, artificialinteligence की दुनिया में chatbot जो है ये काफ़ी फेमस टूल बन गया है कम्युनिकेशन का। जितने भी कंपनीज हैं आज के समय वो अपने अपने chatbots निकाल रही हैं ताकि अपने कस्टमर्स की जो नीड्स हैं उसको पूरा किया जा सके। ओपन AI जो कि एक सैन फ्रांसिस्को बेस्ड स्टार्टअप है, उसने बनाया chatgpt. ये एक chatbot है जो AI के ऊपर काम करता है। इसको हमने अलग वीडियो में कवर किया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ओपन AI के द्वारा बनाए गए chatgpt की जो सक्सेस है उसको देखने के बाद काफ़ी कंपनीज अपने अपने chatbot का वर्जन बना रही हैं ताकि ये जो पूरी chatbot की मार्केट है इसमें कुछ ना कुछ शेयर को ग्रैब किया जाए। तो ऐसे में facebook की जो पेरेंट कंपनी है मेटा, वो कैसे पीछे रह सकती है। इसीलिए मेटा ने अभी हाल ही में अपना वर्जन जो है chatbot का उसे लॉन्च किया जिसका नाम है LLaMa. LLaMa जो है ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल है जिसको मेटा के द्वारा डेवलप किया गया है और ये बिल्कुल chatgpt की तरह ही काम करेगा। अब LLaMa का मेन ऑब्जेक्टिव है to assist researchers in the field of AI। AI के फील्ड में जितने भी रिसर्चर्स काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, उन्हें असिस्ट करना। असिस्ट करने का मतलब होता है मदद करना, तो उन्हें मदद करना इसका एक मेन ऑब्जेक्टिव है। हालांकि LLaMa जो है ये थर्ड लार्ज लैंग्वेज मॉडल है जो कि मेटा के द्वारा डेवलप किया गया है। इससे पहले भी मेटा ने दो लैंग्वेज मॉडल्स को डेवलप किया, पहला है गैलेक्टिका और दूसरा है ब्लेंडर। हालांकि गैलेक्टिका और ब्लेंडर के कंपैरिजन में जो LLaMa है उसमें काफ़ी कम रिसोर्सेज और काफ़ी कम कंप्यूटिंग पावर की ज़रूरत पड़ेगी। तो ब्लेंडर और गैलेक्टिका जो है उसमें ज़्यादा रिसोर्सेज और ज़्यादा कंप्यूटिंग पावर चाहिए थी, लेकिन LLaMa जो है उसमें काफ़ी फ्यूअर रिसोर्सेज, कम रिसोर्सेज चाहिए होंगे और इस केस में जो कंप्यूटिंग पावर है वो भी काफ़ी कम चाहिए होगी। LLaMa जो है हालांकि इसको मार्केट में अभी तक रिलीज़ नहीं किया गया है, इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ रिसर्च पेपर ही पब्लिश हुआ है। लेकिन मार्क जुकरबर्ग जो कि facebook और मेटा के ओनर है, उन्होंने अपने तरीके के स्टाइल में इसके लॉन्च की अनाउंसमेंट ऑलरेडी कर दी है, जिसकी वजह से इस इंडस्ट्री में ऑलरेडी जो LLaMa है वो अपना बज़ बना चुका है, मगर कुछ समय में इसे मार्केट में भी लॉन्च कर दिया जाएगा। अब LLaMa जो है वो बिल्कुल chatgpt की तरह ही काम करेगा, लेकिन इसका मेन ऑब्जेक्टिव सिर्फ रिसर्चर्स जो हैं उन्हें अपने काम में मदद करना है, असिस्ट करना है।
LLaMa जो है ये इन्फॉर्मेशन लेगा रिसर्च फील्ड से और फिर वो बाकी रिसर्चर्स तक पहुंचाएगा। तो इसका मेन काम क्या होगा? अभी तक इसका मेन काम यही होगा कि रिसर्च फील्ड से इन्फॉर्मेशन लेगा और फिर वो बाकी रिसर्चर्स तक इस इन्फॉर्मेशन को पहुंचाएगा। अब देखो, मेटा का एम है कि चैट का जो पूरा का पूरा ये बिजनेस है इसमें अपना chatbot बना के टॉप पोजीशन हासिल की जाए पूरी दुनिया में। आप जानते हैं कि मेटा ही कंपनी का facebook है, फिर इसी facebook ने व्हाट्सएप को भी खरीदा, इसी facebook ने इंस्टाग्राम को भी खरीदा। क्यों? क्योंकि मार्क जुकरबर्ग चाहता है कि इन सारी की सारी चीज़ों में मैं मोनोपोली बना सकूं। तो अभी अपना chatbot लॉन्च कर कर भी वो इस चैट के जो पूरा का पूरा बिजनेस है इसके ऊपर अपनी मोनोपोली बनाना चाहता है, पूरी दुनिया में टॉप पोजीशन जो है वो लेना चाहता है। अब यहाँ ध्यान रखिए, मैंने आपको क्या बताया कि LLaMa जो है वो करेगा क्या, रिसर्च फील्ड से इंफॉर्मेशन लेगा और फिर वह बाकी रिसर्चर्स तक पहुंचाएगा। लेकिन अब यहाँ पे एक दो कंसर्न है, प्राइवेसी और कॉपीराइट इश्यूज। आप सब जानते हैं कि जितने भी रिसर्च पेपर है ये सारे फ्री नहीं होते हैं। कई रिसर्च पेपर्स के ऊपर कॉपीराइट होता है, जिस बंदे ने ये रिसर्च पेपर लिखा है उसका उसके ऊपर कॉपीराइट है। तो अब ये कॉपीराइट और प्राइवेसी के इशू को LLaMa कैसे हैंडल करेगा इसके बारे में मेटा ने कुछ भी रिवील नहीं किया है। देखिए दोस्तों, प्राइवेसी और कॉपीराइट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इशूज रहते हैं। ये पास्ट में भी एक बहुत ही मेजर कंसर्न रहा है chatbots के लिए कि किस प्रकार से जो प्राइवेसी और कॉपीराइट का इशू है इसे हैंडल किया जाए। तो इसलिए ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि मेटा प्राइवेसी और कॉपीराइट के इश्यूज को कैसे एड्रेस करता है, इस प्रकार के जो कंसर्न्स हैं इन्हें कैसे हैंडल करता है। तो ये इस लेक्चर का एनालिसिस है जहां हमने देखा कि facebook की पेरेंट कंपनी जो है मेटा, उसने अपना chatbot लॉन्च किया है जिसका नाम है LLaMa. इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि ये जो रिसर्चर्स हैं इन्हें असिस्ट करेगा अपने काम करने में, इन्हें असिस्ट करेगा, मदद करेगा। Polity, history, economy, GK, geography, science, environment and ecology जैसे तमाम Videos को देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को एक बार जरूर चेक करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसे gk और currentaffairs की Videos के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.